हलो फ्रेंड्स मैं रश्मी स्वागत करती हूँ मेरे यूट्यूब चैनल वास्तू सपने और भविश्य में आज हम इस वीडियो में बात करेंगे सपने में पानी में डूबने को विबिन अवस्ताओं में देखने का क्या मतलब होता है दोस्तों वीडियो शुरू करने से पह नहीं होता है यह सपना दुख परेशानी कठिनाई मांसिक चिंता किसी प्रकार की हानी जीवन में अस्थिर्ता या जिम्मेदारियों के पूरा नहीं कर पाने का संकेत देता है सपने में किसी और व्यक्ति को डूपते हुए देखना आने वाले समय में स्वास्ते खराब होने दुरगटना या जीवन में किसी ऐसी परिस्तिती को बताता है जिसे आप बदल नहीं सकते और वो आपके नियंतरण से बाहर है सपने में अपने आपको डूबने से बचते हुए देखना या आपको कोई डूबने से बचा लेता है तो यह सपना बविश्य में कटनाईयों परिशानियों के समाप्त होने या उनका हल मिलने का सुचक होता है साथ ही यह सपना बताता है कि आप जीवन में किसी ऐसी परिस्थिती में हैं जहां आपको किसी की मदद की आविशक्ता है सपने में यदि कोई व्यक्ति आपको जान बूच कर डुबा रहा है तो यहाँ सपना किसी व्यक्ति द्वारा आपको हानी पहुचाने, किसी प्रिकार का धोका, विश्वासकात और आपके अंदर डर और असुरक्षा की भावना को बताता है। सपने में यदि आप किसी व्यक्ति को डूबने से बचा लेते हो तो यह सपना आने वाले समय में खुशी, प्रसन्यता, संतुष्टी और अच्छे जीवन का प्रतीक होता है सपने में अपने आपको डूबने से बचने की कोशिश करते हुए देखना मानसिक चिन्ता, परिशानी और जीवन में किसी चीज को लेकर असमंजस की इस्तती और कन्फ्यूजन को बताता है आज के लिए बस इतना ही, अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आता है तो प्लीज लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिए